C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है तीसरी जमात के लिए उर्दू की समई दरसी किताब, Sitar.
सबक नंबर दो, Aam ki Guthli, सफ़ा नौ। एक दिन Amma Bazaar से बच्चों के लिए आम लाई। एक किलो में सात आम आए। आम छोटे-छोटे और खूब Raseele थे। Amma ने उन आमों को धोकर Fridge में रख दिया और बच्चों से कहा, शाम को अब्बा दफ्तर से आएँगे, तब तक Fridge में आम भी ठंडे हो जाएँगे। रात के खाने के बाद हम आम खाएँगे। मुन्ने को आम बहुत पसंद थे। थोड़ी देर में Amma, सीमा और समीर दूसरे कमरे में चले गए। अब चार साल का shrarti मुन्ना कमरे में अकेला रह गया। उसने इधर-उधर देखा तो आसपास कोई न था। सफा दस। मुन्ने ने मौका पाकर चुपके से Fridge खोलकर एक आम उठा लिया और खूब मजे लेकर चूस-चूस कर खाया। फिर मुन्ने ने हाथ मुंह धोकर कुल्ली कर ली और दूसरे कमरे में जाकर Dada-Dadi के साथ बातें करने लगा। शाम को अब्बा आए। Dada-Dadi के साथ बैठकर सबने Raat ka Khana खाया। खाना खाकर Amma ने जब Fridge से आम निकाले तो सात की जगह सिर्फ छह आम थे। Amma ने बच्चों से पूछा, क्या आप में से किसी ने एक आम खाया है? सीमा और समीर ने इनकार में अपनी गर्दनें हिलाईं। नहीं Amma, हमने तो Fridge खोला तक नहीं। मुन्ने को शर्म आ रही थी, फिर भी जी कड़ा करके उसने कहा, नहीं, मैंने तो आम नहीं खाया है। अब्बा बच्चों का इनकार सुनकर मुस्कुराए और कहा,
आम तो आप लोगों के लिए ही आए थे।
सफा ग्यारह।
अगर आप में से किसी ने एक आम खा भी लिया तो कोई बात नहीं, लेकिन हाँ, इन आमों की गुठलियां बहुत छोटी थीं। मुझे तो ये फिक्र हो रही है कि अगर किसी बच्चे ने आम की गुठली भी निगल ली होगी तो आज रात उसके पेट में बड़े जोर से Dard होगा।
इतना सुनना था कि मुन्ना झट से बोल पड़ा, नहीं नहीं अब्बा, गुठली तो बड़ी थी, मैंने उसे Kude-daan में फेंक दिया था। ये सुनकर सारे लोग हंस पड़े। मुन्ना शर्म से लाल हो गया। पास ही बैठी दादी जान ने कहा कि मुन्ने ने सच को कबूल करके मेरा दिल जीत लिया।
सफा नंबर बारह। मश्क। पढ़िए और समझिए। कबूल करना, मानना, इकरार करना, जी कड़ा करना, दिल मजबूत करना, हिम्मत करना, शर्म से लाल होना, बहुत ज्यादा शर्मिंदा होना, दिल जीतना, खुश कर देना। सोचिए और बताइए। एक, Amma साथ ही आम क्यों लाई होंगी? खाली जगह।
दो, चुपके से आम खाने के बाद मुन्ना किससे बातें करने लगा? खाली जगह। तीन, मुन्ने को शर्म क्यों आ रही थी? खाली जगह, सफा नंबर तेरह। चार, मुन्ने की शरारत कैसे पकड़ी गई? खाली जगह। पाँच, दादी जान किस बात पर खुश हुई? खाली जगह। सही बयान पर सही और गलत बयान पर गलत का निशान लगाइए। एक, मुन्ने को आम पसंद नहीं थे। दो, आम छोटे छोटे और खूब Raseele थे। तीन, मुन्ने ने आम खूब मज़े लेकर चूस चूस कर खाया। चार, अब्बा बच्चों का इनकार सुनकर बहुत गुस्सा हुए। पाँच, सीमा और समीर दोनों ने इनकार में Gardan हिलाई। सामने दिए हुए अल्फाज की मदद से खाली जगहों को भरिए। एक एक दिन खाली जगह बाज़ार से बच्चों के लिए आम लाए। Amma या दादी। दो, आम छोटे खाली जगह और खूब Raseele थे, छोटे या बड़े। तीन, आम तो खाली जगह लोगों के लिए ही आए थे। आप या खास। चार, ये सुनकर मुन्ना झट से खाली जगह पड़ा। कूद या बोल। सफा नंबर चौदह। पाँच, मैंने उसे खाली जगह में फेंक दिया था, कमरे या Kude-daan. दी गई तस्वीरों के नाम बॉक्स में तलाश कीजिए और उस पर मिसाल के मुताबिक दायरा बनाइए। दी गई तस्वीरें हैं संतरा, आड़ू, सेब, आम, लीची, केला, अनार। दिए गए बॉक्स में अलग अलग हुरूफ हैं। इसमें आपको फलों के नाम ढूंढकर मिसाल के मुताबिक उन पे दायरा बनाना है। दिए गए हुरूफ हैं अलिफ, मीम अलिफ, मीम, रे, वाव, दाल, ड़े, सीन, नून, ते, रे, हे, टे, वाव, ये, अलिफ, लाम, ये, चे, ये, सीन, बे, रे, काफ, बड़ी ये, लाम, अलिफ। सफ़ा नंबर पंद्रह। पढ़िए, समझिए और लिखिए। एक दिन Amma जान बाज़ार से बच्चों के लिए आम लाईं। इस जुमले में Amma जान, बच्चे किसी शख्स का नाम है।
बाज़ार जगह का नाम है। आम फल है, एक चीज़ का नाम है। किसी शख्स, किसी जगह या किसी चीज़ के नाम को इस्म कहते हैं। नीचे दिए गए जुमलों में इस्म तलाश करके लिखिए। एक, Shaam को अब्बा दफ्तर से आएँगे। खाली जगह। दो, Amma, सीमा और समीर कमरे में चले गए। खाली जगह। तीन, मुन्ने ने गुठली को Kude-daan में फेंक दिया। खाली जगह। चार, दादी Amma ने कहा कि मुन्ने ने सच कबूल करके मेरा दिल जीत लिया। खाली जगह। सफा नंबर सोलह। पाँच, सात आम घर के सात लोगों ने खाए। खाली जगह। कीजिए। बच्चे आमतौर पर बचपन में मुन्ने की तरह शरारत करते हैं। आप भी अपनी किसी शरारत को सुनाइए और लिखिए। Dada-Dadi या नाना नानी की वो बातें सुनाएँ और लिखें जो आपको बेहद पसंद है। सफा नंबर सत्रह। रंग भरिए। यहाँ आम की तस्वीर दी गई है। ये तस्वीर बेरंग है। इसमें आपको सही रंग भरने हैं। लतीफा, चुटकुला, अरशद। मैं बचपन में बहुत ताकतवर हुआ करता था। आमिर, वो कैसे? अरशद, मेरी अम्मी कहती हैं कि मैं जब बचपन में रोता था तो सारा घर सर पर उठा लेता था। असातिज़ा के लिए हिदायत। तलबा से आमों के मुताल्लिक गुफ्तगू करवाई जा सकती है। बच्चों से Kahani की तस्वीरों पर बातचीत करवाई जा सकती है।
अभी आप सुन रहे थे तीसरी जमात की Urdu की समई दरसी किताब Sitar. समई रिकॉर्डिस्ट मयंक कुमार। निर्माण सहयोग चेतना शर्मा। समई फनकार सुम्बुल शकील और फरहान अली नकवी। हिदायत और तख्लीक कार विमलेश चौधरी। ये किताब C I E T N C E R T New Delhi, Bharat के ज़रिए पेश की गई।